मातो साहब, जो सब इंस्पेक्टर, खादिर के कतल के जुर्में पकड़ा गया था, उसे पांच साल की सजा हो गई है हाहा, बेचारा सब इंस्पेक्टर, उसके बीवी बच्चे है या नहीं, जी हाँ, मैं ही हूँ मिस्स राने, आप कौन है मातो साहब, फ्रक रवाना हो गया है, कल रात बॉम्बे पहुंच जाएगा मातोर साह, मैं रिकु बोल रहा हूँ, डीके साहब को बॉम्बे जल्दी भेजियेगा राना ने हम लोगों का जीना हराम कर रखा है, उसके आदमियों ने हमारा दो क्रोर का माल लपेट लिया, और माइकल का बेहरेहमी के साथ कतल कर दिया मातोर साह, अब तो लगता है कि ये जंग चलती रहेगी हमारी, मरते दम तक मातोर साहब का हुक्म है कि ये सब हत्यार और ये गोला बारूद आज ही बॉम्बे पहुंचा दो राना साब का ओर्डर है कि हत्यारों से भरी वो गाड़ी बंबई पांचने से पहले उड़ा दो राना कि जिन आदमियों ने हमारी हत्यारों से भरी गाड़ी को उड़ाया है उन्हें खत्म कर दो सारा का सारा माल आज पहुंच जाना चाहिए ये राना साब का ओर्डर है और सुनो अगर डीके के किसी भी आदमी ने कोई भी बीच में दखला अंदाजी की उसे गोली से उड़ा देना सुनो साब इंस्पेक्टर कदम के होते हुए वहां माल नहीं उतारा जा सकता जो हमारी राज़ते में आए उसे खात्म कर दो यो राना का आदमी है राना जिसकी सरपरस्ती में बंबई का हर गुनेगार पलता है राना जिसके मूँ से निकला हुआ हर लवज इन गुनेगारों के लिए कानून होता है उसी तरह ये खतरनाक मुल्जिम सुल्तान राना की शैपा कर कानून के साथ खेलता रहा लेकिन आज ये कतल के इल्जाम में कट घरे में खड़ा है मैं अदालत से दर्खास करता हूँ कि इस मुल्जिम को सजाए मौत दी जाए जो कि राना के मूँ पर एक तमाचा हो ये राना साथ है तमाम सबूत गवाहों के बायानात और सरकारी वकिल की जरा सुनने के बाद मुल्जिम सुल्टान के खिलाफ जो सबूत मिले हैं वो नाकाफी हैं जिसे ये साबित होता है कि जगन का कतल नहीं हुआ बल्के उसकी मौत एक एक्सिनेंट थी इसलिए आदालत सुल्टान को निर्दोश मानते हुए उसे रिहा करती है झाल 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 आपकी दया से राना साहब मेरी बिट्या सुहागन बन गई हम यही सुनना चाहते थे राना साहब ये दोनों आपका अशिरवाद लेने आए हैं जाओ बेटी बस जीते रहो जीते रहो जब कभी हमाई जूत पड़े तो यहां की दर्वाजे हमेशा खुले मिलेंगे आपका घर घर नहीं है राना साहब गरीबों और कमजोरों की वो चौकट है यहां से कभी कोई खाली हाथ वापिस नहीं गया इस देवता के चरण शू बेटा इनी की कृपा से तु मुझ जैसे अपाहिज का बेटा आद भी ऐसी हो गया हमें देवता मत कहो बाबा हमें अमीरों की ताकत का नहीं गरीबों की कमजोरी का हिसास है और फिर देवता तकदीर बनाते हैं जो उनके हाथ में है हम तो सिर्फ तद्बीर बताते हैं रगू तुम से दात इंडस्रीज में फोन कर दो कल सुबह वहाँ जाकर नौकरी शुरू कर देना पार आना साब इंटर्वियू? हमारे फोन के बाद इंटर्वियू नहीं होता लेटर व एपॉइंट्मेंट सीधा मिलता है गोवर्धन सेट आये हुए हैं कानफरेंस रूम में उनने बिठा दिया गया है बैठो बैठो मामला क्या है? मामला तो सरफ पच्चीस लाख रुपे का है राना साब लेकिन जो आत्मी हजम कर गया है वो है सोनू बदमाश दादा दादा तो इस दुनिया में सर्फ दो हैं एक उपरवाला और दूसरे हम बोलो बात क्या है? आज से पाइच साल पहले सोनू क्लब खोलने के लिए मुझे से बीस लाख रुपे कर्ज ले गया था सूद मिला कर आज 25 लाख हो गए उसके घर और कलब के कई चकर काड़ चुका हूँ लेकिन लोटाने का नाम ही नहीं लेता आते मंगल को यहां कर तुम अपने 25 लाख रुपे ले जाना और उसमें से ब्याच की 5 लाख तुम अपने नाम से कस्तूर बाना थाले को दान कर देना सोनू को उठा लाओ राना साब आप अच्छी तरह जानते हैं कि के हमारी डीके से बर्सो पुरानी दुश्मनी है जी हाँ यही और हम ये भी जानते हैं के डीके और उसका दूसा भाई रिक्कू दोनों एक दूसरे के साथ मिलकर काम करते हैं और उनका तीसा भाई सोनू अपने भाईयों के बल्बूते पर सेट गॉर्द अंदास के 25 लाख रुपय हाजम कर गया लेकिन सोनू को चेड़ने का मतलब होगा हमारी डीके के साथ और गयरी दुश्मनी दुश्मनी और दोस्ती अगर गाड़ी नहो तो उसमें कोई रंग नहीं आता चिंगू हमें सोनू जिन्दा चाहिए 24 घंटे के अंदर इस काम के लिए मुन्ना और ताहिर को भेज़ दे हमें सोनू को उठवा कर लाना है जिन्दा मुर्दा नहीं तो फिर ये काम कुन करेगा सिर्फ एक आदमी और तुम लोगों ने अभी उसे देखा भी नहीं और सोनू कभी खौब में भी नहीं सो सकता कि वो हमारा आदमी होगा कुछ ही दिनों से वो हमारे साथ काम कर रहा है नहायत चुस्त, चालाग और फुर्तीला कि वो हमारे साथ काम कर रहा है कि वो हमारे साथ काम कर रहा है कौँ है यह साथ अपना डंसर बिमार है यह निया डंसर बुलाया है क्या नाम है? क्या लेना मेरा काम देखो यारो किसको कहां से उठाना है? किसको कहां पहुचाना है? यह अपना धन्दा पुराना है काम का लेता हूं इनाम देखो यारो काम कमे लेता हूं इनाम देखो यारो अरे नाम देखो यारो आए यारो मेरे नगमों के दीवाने है कई यहाँ वहाँ मेरे निशाने है कई अभी मुझे पर्द हटाने है कई लोगों को तमाशे दिखाने है कई जल्दी जल्दी अदो ये चाम देखो यारो जल्दी जल्दी अदो ये चाम देखो यारो दिल आपका बहलाना है अपना भी काम बनाना है ये अपना धन्दा पुराना है नाम से क्या देना मेरा काम देखो यारो अरे नाम को होता है बज नाम देखो यारो अरे नाम देखो यारो दुनिया में पैसा नचाए सबको यही है जो रस्ता भुलाए सबको पैसे की समना सताए सबको पर ये गले ना लगाए सबको पैसे की समना सताए सबको पर ये गले ना लगाए सबको पैसे का जमाना गुलाम देखो यारो पैसे का जमाना गुलाम देखो यारो पैसे का जमाना गुलाम देखो यारो का जमाना बड़ से का जमाना गुलाम देखों when Pit का जमाना गुलाम देख Jacqueline आग बानी में लगा के रखदू जमी को फटक से मिला के रखदू ओ, आग बानी में लगा के रखदू जमी को फटक से मिला के रखदू पट्धर को भी हिला के रखदू सारी मेह दिल को नचा के रख दू खेल तो दिखाया अंजाम देखो यारो खेल तो दिखाया अंजाम देखो यारो काम अभी करूंगा तमाम देखो यारो यहां जो भी मेरा निशाना है तरह से ले जाना है यह अच्छ में थंदा पुराना है अगर किसे न हिलने की कोशिश की, तो इसका भेजा हिला दूगा, नमू कुवन नमू, नमू अगर किसे न हिलने की, नमू कुवन से लुटा नमू सी किसे नमू है कि अगर का सων से दूगा, नमू कुवन छागर लुटा है मूर पूए ठट अगर दूए खागर की का लघका की कि तो और रेए श्गर कि अगर करे दूए घर उंटो पजया कोट धानी मेंदोन सरी जनाई करी आrias is przed एphaे एल εδώ μποो की ज़ए प्रूबर प्रूबर जाइज़ इंग तयचा आए ऑग समय खिर्बस्ट्ट कर दो कहां जूदाई जूज़ है लुजर कर दोन भार भार घंग भार लूल कर दो जातों उल कि अल कर दो हमाने बार दो नहाँ प्रिक में तो रस इशाँ राना? सुना है, तुम बहुत बड़े डादा बन गए हो? हा राना आ नहीं कहते, राना को जी कहते मुझे पिंजरा में कोई कहती कर सकता पिंजरा तो वो है, जहां से हमने तुम्हें मंग आया था यह तो शेर की गुपा है यहां अगर तुमने करवट भी ली तो समझो मौत को बुलावा दिया हमारी सुनो, आज रात अपने आवाज को अपने सीने में घोंट लो और कल सुबह का इंतजार करो जब तुम्हारे चीखें सुनकर शाय समंदर भी थर्रा उटे जिसे हम याल आते हैं उससे सिर्फ एक बार सवाल बुछते हैं और सोनू, हमारे कान ना नहीं सुन सकते अगर ना सुन ले तो हमारे कानों से अंगारे निकलने लगते हैं और ना कहने वाले का हशर ये होता है अब बोलो, रुपया वापस ला रहे हो या नहीं नहीं लान साब, मैं आज ही पेसे लोटा दूगा आज ही पेसे लोटा दूगा मैं खोल दो इसे ये कुछ रुपय तुम्हारा इनाम इनाम कैसा? मैंना तो आपका दियावा हुक्म और अपना फर्ज अदा किया है लेकिन सोनू ने अभी तक यही ना के रुपय नहीं भेज़े जी जाए एक बात और याद रखना मौत का खाफ आम आदमी की बहुत बड़ी कमजोरी है और यही खाफ सोनू को रुपय भेजने पर मजबूर कर देगा सोनू ने रुपय भेज़वा दिये राना साथ ब्रादा आगे भेजा दर्वाजा खुला है इंतजार करते करते यहीं सो गई खाना खाके अंदर क्यों नहीं सो यहां जब तक तुम्हारे हाथों से पहला निवाला ना खालू खाना हलक सनीची कैसे उतरेगा अरे मेरी प्यारी बेना चल तु चली से खाना लगा मैं फटा फटा हाथ में दो करता हूँ आच्छी तु रो रही? अच्छा सच बता तेरी आखों में यह खुशी की आशो है यह गम के? जिस बहन का तुम्हारे जैस अभाई हो उसे गम कैसे छू सकता है भैया? मा और बाबुजी का प्यार बड़े भाई का दुलार जब तुम्हारी आँखों से बरसता है तो यह आँखे खुद बखुद बैने लगती है देख रादा अगर इसी तरह से तुम मुझे कमजोर बना देगी तो मैं तुझे बिदा कैसे करूंगा? तुमने तो कसम खा रखी भया मेरी डोली उठने के बाद ही तुम किसी को भावी बना कर लाओगे मेरी बात मानो पहले एक अच्छी सी संदर्ची भावी लाओ रात देन महनत करके रुपए जमा कर रहा हूं किसके लिए? तेरे लिए ना और तू मुझे से कहती है कि पहले मैं शादी कर लो ठैर कली इत्वारिला जी किया जाकर तेरी शादी की बात पक्के करता हूं अब अरुन के ऊपर कितना खर्चा हुआ है भाई जी वह सुन लो अरुन की मा तो दहेज में कुछ भी नहीं लाई तोटल लास अरे भागवान कम सकम एक उलादी ले आती तो पंदरा साल तक मंदिर मस्जित और गुर्दवारे के चोकट चूमने को तो नहीं जाना पड़ता अब जगे जगे जाने में खर्ष्ट तो होता ही है हिसाब लगा के देख लो अब अरुन कोई मिन्सिपाल्टिक अस्पताल में तो पेदा नहीं हुआ और अब जब नर्सिपाल्टिक अस्कूल में तो जाएगा नहीं क नवेंट में पड़ा है और मेटिकल में भरती कराते वो आग्च छो डोनेशन ओहो ओहो देखिए तौरिलाल जी मैंने रात दिन कड़ी मेहनत करके दो लाख रुपए जमा कियें अब आप यह दो लाख रुपए तो दो महीने पहले की मार्केट थी भाई जी दो लाख रुपए अगर सूत पर दिये होते तो अब तक तीन लाख रुपए हो जाते हैं हिसा मैंने बर में कैसे जमा करूंगा इत्वारी लाल किया हर काम हिसाब से होता है और अगर हिसाब लगाने नहीं आता है तो बात खतम करूंगा नहीं तो लाल जी आप मेरा यकीन कीजिए मैं एक मैने में आपको पुरी रख्कम पहुचा दूंगा नमस्ते जज तो बस्ते है यहाइब लुचा बाल यहाइब लगायो और यहाइब यहाइब लाल-चक्पम में एकी हुचा नहीं लोका में अ. तो भुब बंक को पहाइब हुचा बाल-चक्पी डहा है हैं अट जोजब पकाई। गॉपाई स्टाटाब औड दोब तॉपाई। हैं जह दोजब दोजब तॉब कर्या थे जह तॉब जह कर्या खिद्वाब तॉब तॉप दॉब जदडिकते हाव जोगा थिर तॉब अलॅग्सटर दॉब यह तो सुना था कि उपर वाला जब भी देता है चप पर भाड़ कर देता लेकिन आज पहली बार देख रहा हूं कि उपर वाला पेड़ से भी टपकाता है खर तुम अग टपा की गई हो तो यह बताओ के तुम इस पेड़ पर क्या कर रही थी जी मैं कराटे सीख रही थी सर कराटे और पेड़ पर सुबह से कोई मिला नहीं है अबर आप कोई अखी नहीं आता तो अरे वा लेकिन तुम यह कराटे सीखना क्यों चाहती है इसके पीछे एक लंबी कहानी है सर अगर आप जाना चाहते हैं तो चलिए मेरे साथ चलो दुनिया में मर्द लाक इमानदार होगा तो सड़क पर पड़े हुए पचास या सो रुपे की नोट छोड़ देगा लेकिन एक अकेली जवान अनात लड़की को कोई नहीं छोड़ता ये छोड़ा सा घर मेरा तन और मन छुपाने की एकी जगा है इसे तुम ड्राइंग रूम समझ लो डैनिंग रूम समझ लो या बेडरूम पर इस दुनिया में मेरा जो कुछ भी है बस यही है और जो बहुत कुछ था उस कमीने ने छीन लिया छीन लिया? किसने? जिसकी तलाश में मैं बंबई आया हूँ और जिसकी लाश देखने के बाद ही मैं यहां से जाओंगी अदुरी नहीं अपनी पुरी कहनी पता मुझे मेरा नाम जोती है और मेरे पिताजी चबलपूर में जश्त है और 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 तमाम सुबूत गवाहों के बायानात मुझरिम दौलत कारबारी को कुनागार साबित करते हैं कि मुझरिम ने रामलाल से जाथी दुश्मनी निकालने के लिए उसकी बीवी और उसके मासूम बच्चे का पेरहमी से कतल किया इसलिए अदालत मुझरिम को तफ़ा 302 ताजिरात हिंद के तहद उम्र कैद की सजा सुनाती है जजज सहाब आपने बहुत गलत सजा दी है काले नाक को पिटारे के अंदर रखा जाता है सिलाखों के पीछे नहीं और जिस दिन सिलाखों के पीछे से मैं सरक गया उस दिन तुम्हारी होने वाली बेवा और यतीम बेटी को बहुत याद आँँगा फिलहाल तो तुम जेल की सलाखों के पीछे बैठ कर उपर वाले को याद करो सलाखें बहुत मजबूत होती हैं वहां से भागना इतना आसान नहीं होता कहां से भागना कितना आसान है ये तुम्हें मेरे सरकने के बात पता चलेगा और जिस दिन सरक्या उस दिन बहुत याद आऊँगा बहुत याद आऊँगा जच साब बहुत याद आऊँगा जच साब और इस बाग कुछ ही मैंने बीट गए लड़का भी ढून लेंगे पहले तुम फैसला तो करो भाई फैसला तो हमने अपनी बेटी पे छोड़ दिया है बोलो बेटी अपनी पसंद के लड़के से शादी करोगी या हमारी पसंद से हमारा फैसला ये है पापा कि पसंद ना पसंद का सवाल ही नहीं होता अभी आप अपनी बेटी को पढ़ने दीजे बस हाँ मेटे पढ़ो ज़रूर ले हलो रमेश्वरदयल सर दौलत जेल तोड़कर भाग गया है वाट सर हम पुलिस फोर्स आपके घर भेज रहे हैं जब तक वो गिरफतार नहीं हो जाता आपके घर पर पुलिस का बंदुबस रहेगा सर आप भी कमाल करते हैं पापा एक दिन मॉर्निंग वाक पे नहीं जाएंगे तो आपके साहथ बिगर जागी क्या जब तक वो मुझरिम गिरफतार नहीं हो आता आप हरकेस बाहर नहीं जाएंगे देखो बेटी जैसे कि कोट में कानून होते हैं वैसे ही आदमी की जिंदगी में भी नियम कानून होने चाहिए ना मुझरिमों की डर से कोट का कानून बदलता है ना मैं अपनी जिंदगी के कानून बदलूँगा ठीक है सर मैं आपके साथ दो पुलिस कॉंस्टेबल भेज देता हूँ अच्छा भई अब तो खुश हो ना जल्दी आना हाँ साब के साथ जाओ साथ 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 जाओ साथ साथ झाल झाल कर भाऊ कर दो कर दो कर दो खॉँड़ कर दो कर दो ग झाल necess okay! Aaaaayyyy! Mama... pama! Mamaa! Hı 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 pode celebratesize... पापा के लाज देखकर मा की आखे पथरा गए ऐसी पथराई कि फिर मा ने पलक तक ना छप गए मा पापा से बहुत प्यार करती थी भगवान के पास पापा को कौन प्यार देगा शायद यह सोचकर मा भी उनके साथ चली गई मैंने एक नहीं दो अर्थियों को घर से निकलते हुए देखा जो मेरी डोली उढ़वाने की तमना लिये थे उनके अर्थियों को मैं तब तक खड़ी देखती रही जब तक और जहां तक मेरी नसरे देख सकती थे आज भी मेरी आखेयों नर्थियों को जाते हुए देख रही है और आज भी मेरी आखें उस खुनी दरिंदे को तलाश कर रही है सुना है, बंबई शेहर में इनसान और हैवान दोनों को छुपने की जगा मिलती है यहां की भीड में सारे चहरे अंचान हो जाते है पर मैं इस भीड में भी उस चेहरे को पेचान लोगी मुझे खबर मिली है कि वो हद्यारा यहीं इसी शेहर में छुपा है मेरे पास उसके एक पुरानी तस्वीर है देखो, शायद तुमने कभी कहीं इसे देखा हो इसके चेहरे को तो दिमक खा गई है धड़ देखकर मैं कैसे पचान सकता हूँ धड़ सर्फ इसले रहे गया है क्यूंकि इसका सर मैं काटोंगी और इन हातों से उसे खतम करने के लिए मैं कराटे सीखना चाहते हूँ जोती, कराटे सीखना एक तपस्या है हातों को तपाकर इन्हें फॉलाद बनाना पड़ता है क्या तुम इस आग में कुछ चकोगी जिस आग में मैं तप रही हूँ उसकी तपिश इस आग से बहुत ज्यदा है तो फिर मेरा भी ये वादा है आज से तुम्हारी ये जंग शुरू इस दो झाल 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 माफ करना बापू आखिर तुमको तुम्हारे प्राइवेट टेलफोन नंबर पर लपेट ही लिया क्या करें मजबूरी थी क्योंकि तुमसे बात करना बहुत जरूरी था सुना है कि वर्सुवा बीच पर बीस लाग का माल पुलिस पकड़ेगी और पुलिस को लपेटे में डाल कर दूसरी तरफ से तुम दो क्रोड का माल हजम कर जाओगे ना बापूना ऐसा मत करना क्योंकि पिछले महीने तुमने हमारा एक करोड का माल लपेट लिया था अब हमारी बारी है हम कुत्तों से बात नहीं करते शेर की दहार तो पहचानते हो ना रणा ठीके पोटिया नोचने वाला गीदर गला फाने से शेर नहीं बन जाता रणा बीके इन का जवाब पत्थर से देना जानता है बिना बताए मिलावट की जाती है माल नहीं उठवाया जाता इसलिए पहले इतला दे रहा हूं कि बीस लाग का माल पुलिस को मिलेगा और दो करोड का मैं ले जाऊंगा राना का माल तो बड़ी शान से राना तक पहुंचेगा डीके ले जाने की बात तो भूल ज जाएगी बड़े भाई हमें ये तो मालूम है कि राना का माल पुलिस कहां ले पेटेगी लेकिन हमें ये नहीं मालूम कि राना का माल उत्रेगा कहां मनोरी आइलन्ड पर के लेख़ हमें कौन है यह लोग, भगाओ वहाँ से, जाओ रुक जाओ, तुम लोग आगे निजा सकते, एमर्जेंसी चेकिंग है, चला भगो यहाँ से, चला अरे वहाँ, भागे कैसे, हम बगवाँ के दर्शन किये बगर नहीं जा सकते, चलो चलो, अब यह सुना नहीं, आगे मत बढ़ना, वर्ना, वर्ना तेरी खोपड़ी लपेट दूँगा, खबरदार कोई अपनी जगह से इलातो, एक एक कब भून के रजदूगा मैं, यह तो करलो, झालो, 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 प्याँ! जुए अजञाईники अगेश्द भाया जुए गलगाен जुएफ उजख डडात भी टच euch लोगवोगे करीश बाया, जुएजडाई करता थाए। थाता एची ऑी बालरर beginner मेर स्थाई ना जह दोल सकते हुआ झाल जोटू बिल्कुल सभी वक्त पर आये तुम लपेट लो इस माल को तुम्हारे 25 लाग जो उस कमीने राणा ने तुम से हथ्या लिये थे वा भाया क्या बात है भाई ने भाई का पैसा अच्छा वसूल किया सोनू राणा का माल कहां उतरता है मुझे आज तक पता नहीं चल सक पिर तुझे ये राज कैसे मालूम हुआ रगू से रगू भाया ये राणा का खास आदमी है और मेरा नया बिजनिस पार्टनर हूं ऐसे ही राणा के राज बताते रहो ज्यादा फायदे में रहोगे अच्छा तुम्हें चलू हूं आओ रगू राणा अब तेरा कोई राज राज नहीं रहेगा जिस माल पर राणा का खो उस माल को हजम करने के लिए फौलाद का पेच चाहिए हम उस भेड़े के हलक में एक ही उंगली डाल कर उसके हलक से अपना माल खेंच निका लेंगे शायद जी के जानता नहीं के राणा की शतरंज का गोड़ा अड़ाई घर नहीं चलता सीधे राजा को मारता है तो, औरा नहीं जी वे राणा युड़ाई आए गलता है लगरी नहें जो, जगरी बती कोобразितो कर county alldefined औरी आजिए का। जयाे उड़िता का lenि पोकामा ही थिए tut षग कांगaja जट अजागी कर दो आजा है दिएिए झाल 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 हुआ है लुझे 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 दीके ये पेटी हमने भेजी है इसे तुम्हारे आदमी ले जाना भूल गए थे इसकी कीमत सिर्फ पच्चीस लाक रुपए है राना मैं तेरी पूजा करोगे हाँ दीके जब मौत करीब होती है तो यमराज के साथ-साथ लोग राना को भी याद कर लेते हैं और आखरी बार सुन लो अब तुम चाहे माल की पेटियां पाताल में या आस्मान में चुपा दो पर 24 घंटे के अंदर-अंदर राना अपना माल ले जाएंगे मेरे बाई मैं अपनी मा की कसम खाता हूँ जिसकी कोक से हमने जनम लिया है कि जिसमें भी तुम्हारी जान लिये है उसका नाम मैं इस दुनिया से मिटा डालूँगा खतम कर दूँगा मौत के पर्दे में हमेशा हमेशा के लिपेट डालूँगा उस रामजा देखो हमारे धंदे में आंसूं के साथ कोई रिष्टा नहीं होता रोना बंद करो और ख्याल रखना जजबात में आकर कोई जल्दबाजी नहीं करना जख्म सीने में छिपा लो चुच्चा पड़े रहो जस दिन राना ये समझने लगेगा के हम सोनू का गम भूल गए उस दिन उसी दिन उसे पता चलेगा के खून जब बोलता है तो मात का तानव होता है माल रिक्कु ले गया है सिर्फ रिक्कु को उठाला सोनू की मौत के अबाद रिक्कु बहुत चौकरना हो गया राना साब और आजकल 2400 गंटे वो अपने घर में दुपका रहता है उसकी कमजोरियां क्या-क्या है शराब और खुबसूरत लड़की पर ये शो को अपने बंगले की चार दिवारी के अंदर करता है और उसे बंगले से बाहर लाना नामुम्किन नामुम्किन को मुम्किन बनाने ही का तो दूसरा नाम राना है आएंदा नामुम्किन का लफ्स तुमारी जबान पर नहीं आना चाहिए देखो एक खुबसूरत लड़की का इस्तमाल करो प्राना साथ ऐसी एक खुबसूरत लड़की को मैं जानता हूँ लेकिन जिस लड़की को तुम जानते हो वो हमारे लिए काम क्यों करेगी सिर्फ इसलिए कि उसे अपने पिता के खुनी की तलाश है तो फिर उस लड़की से कह दो कि अगर किसी कबर में भी वो खुनी पड़ा होगा तो हम उसे खुद निकालेंगे ये राना का लफ़ है विखी तुम अच्छी तरह से जानते हो कि हमें इंतजार करने की आदत नहीं है जानते हो ना लड़की कहा है आती होगी साहब बार बारिश भी तो बहुत तेज है कहीं ट्राइफिक में फस गई होगी शायद आ गए इतना टाइम तुमने लगा दिया बार बारिश पढ़ रही है न साहब कोई बात नहीं कोई बात नहीं कोई बात कपड़े बदर के आजो मतूं कीदार है बारा है बारा है बारा है आहां संगे मरमर है या कि शीशा है ये बता दे तेरा बदन क्या है देरा बदन क्या है तुम कहाँ हो में जहाँ तुम यहाँ तुम में कहाँ तुम यही हो में भी यही ते लिए दूरियां क्यों है हाई जितने खाजाने पास है मेरे सब का तुझे बता दूगी बाद किसी को जो न बताई तुझे को आज बता दूगी कर दी जड़ा दिल पे काबू चरने तुदे प्यार का जादू खुद चली आउंगी मैं पास अपने दुश्मन के धीरे धीरे खोलूंगी मैं सारे राज बदन के तुम तरे गिरूंगी मैं बत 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 के धीरे धीरे खोलूंगी मैं सारे राज बदन के ये काफिर नज़र ये खुस्न और शबाब चड़ते चड़ते उदर गई है शराब दिल नजर के लिए मैं कोई राज हूँ उसन हूँ इश्क के हाथ का साज हूँ प्यासी नजर से प्यासी नजर को दावत देने आई हूँ घर्म रहने के रुत नहीं तुझे घर से लेने आई हूँ धर्ती पे बादल बरसे हम तुम क्यूँ प्यासी तर से चल कहीं चल के ले आज मज़े सा बन के दिन में तेरे जिरुंडी में दिन में बन के बन के अब हम तुम्हारे करजदार हैं लड़की और याद रहे राना करज और फर्ज दोनों को एक ही नजर से निभाता है मेरा भाई मेरी ही आँखों के सामने से गायब हो जाए घर से उसे कोई उठा कर ले जाए ये नामुम्किन है उसका पता करो अगर रीकु नहीं मिला तो तुम्हारे घर के चूले चलने बंद हो जाएंगे जाओ तुन्डों से साब चलती गारी से कुछ आदमी ये पैकेट बंगले में फिक गए है खोलो इसे ये वीडियो कैसे टैसाब चलाओ बचाओ, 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 बचाओ डीके, तुहारा बाया हाथ तो कट चुका अब तुम अपने दाया हाथ का अंजाम देख रहे हो वो भी कटने वाला है बाकी रह गए तुम, हम जब चाहेंगे तुम्हारी गर्दन अपने हाथों में लेकर नचोर डालेंगे हराम साथे रिवालवर को जिम में वापस रख लो रिक्कू की जान की कीमत तुम्हारे लिए दो कुड़ रुपए से ज्यादा है याद रहे हमारा माल एक वैन में रखो आज ठीक बारा बजे नरीमान पॉइंट के कोने वाली सड़क पर उस वैन को लाकर खड़ा कर दो वहीं तुमें एक एमबुनेस मिलेगी उसमें रिक्कू होगा और सुनो अदला बदली सिर्फ गाडियों की होगी और समझ लो अगर हमारा माल हम तक नहीं पहुँचा तो रिक्कू की लाश तुम तक जरूर पहुँच जाएगी झाल भुँच एमबुचन की के लाइग तुमें बदाएगा तुमें वेकू सहब कहां है? अम्विलेंस नबिए चलोप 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 पाङब लगजा अम्वद पाङब लग गिल्जवद कदम, दो जी पे तैयार रखो, राना को गिरफ्तार करने जाना मैं कमिन सर, येस कमिन सर, सर आप कहते थे ने कि राना को गिरफ्तार करना ना मुम्किन है, लेकिन अब वो मुम्किन हो गया है सर, मैंने पास सुबूत है, राना की गाड़ी का नंबर ममर 9628, वो गाड़ी चोरी की है, लेकिन सर, आपको कैसे पता चला, आप नोकरी जाइन की है, कितने दिन हुए है, यही सर, दो महीना, और मुझे दस साल हो गया है, पोलिस की वर्दी पहने हुए, और दस सालों से मैं इनकी ये जंग देख रहा हूं, ये जंग इन्होंने शु दाई से मिटा देते हैं, और बगएर सुबूत के न हम कुछ कर सकते हैं, ना ही अदालत, गुनेगार कितना ही चाला क्यों न ओड़ी से पिसाब, लेकिन वो कभी न कभी, कहीं न कहीं पर तो अपने गुना का दाख छोड़ी जाता है, और मैं इस गुना के दाख को राना की शकल में एक दिन कठेरे में लाकर खड़ा करके ही रहूंगा, जाए अगर राना के लिए काम कर रहा है, तो इससे हमें क्या, हमें तो देई राना तीन लाक रुपे दहिज में, बेटे हमें आम खाने से मतलब रखना चाहिए, पेड़ गिने से नहीं, पिता जी, मुझे ही स सकता, एक बात आप साफ साफ सुन लीजिए, मैं एक गुनेगार की बहन के साथ कभी भी शादी नहीं कर सकता, तू अगर मेरा जिद्धी बेटा है, तो मैं भी तेरा बाप हूँ, ऐसा हिसाब किताब लगाऊंगा, कि साब भी मर जाए, और लाठी ना तूटे, तरी नमस्ते, नमस्ते तुवारिला जी, आई बैठिये, आज आपने यहां आने की तकलीफ कैसे कि, भाईया, मैं तो हिसाब लगा के आया था, कि साथ दिनों के बाद पंडिजी ने शुम मौरत निकाला, शादी का, चट मंगनी और पट शादी, पर मुझे विश्वास नहीं हो उनके आने से पहले ही मैं इस सुब काम को निप्टा देना चाहता हूँ भाई, आखिर बाफ हूँ, दो प्यार करने वाले दिलों को कतल करने वाला कसाय तो नहीं हुना मैं, अरे नहीं, नहीं, अगर आपको विश्वास नहीं हो रहा, तो आप अंदर आके देख लीजे, आ अरे सुखी रहो बहू, साथ दिन तक यहां का इस साब किताब और देख लो, आठवे दिन तो हमारे घर में आके राज करना है, सोने के जूले में जूलता, बस और क्या है अरे रादा, खड़े-खड़े मूह के देख रही है, जल्ले से जोदी के साथ राशोय में जा, और कुछ नाश्टा वश्टा बना, अच्छा भी यहा, बहुत छा काना बना थी, आई ना अरे पंडी जी, वो जो दो-चार जरूरी बाते आप मुझे रास्ते में बता रहे थे ना, वो जए बाबु से जा कर लो तुम आओ बेटा, आओ, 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 आए, आए, आओ कहीं ऐसा नहीं हो भाई, अरे नहीं पंडी जी, आप बिल्कुल बेफिकर रही है, आपने जैसा जैसा कहा है, वैसे वैसे ही होगा अरे जोती, चाहे तयार हुए कि नहीं? आप बिल्कुल फिकर मत किजिए पंडी जी, मैं बाराती हूँ कि ऐसी खातिर करूँगा, ऐसी खातिर करूँगा, कि आप देखते रह जाएंगे अरे नहीं साब, नास्ता वास्ता में नहीं करता, आज उपवास है ना, महालक्ष में कवरत है, अच्छा बेटे, यों करना कि दो दिन के बाद में आकर कि सगाई के रसम पूरी करते रहे है, यह बहुत अच्छा चला बढ़ीजे, जवर वगरे खरीजदे है ना भाईया, अब तो मेरी चिंता खत्म हो गई, वो कैसे? वो ऐसे कि तुम्हारी हिंमत बढ़ाने वाली, देख भाल करने वाली जिवा आ गई है तो यह है वो खूबसूरत नागिन जो तुम्हे अपनी जुल्फों में लपेट कर राणा के कदमों तक ले गई थी हाँ बड़े भाई, यह है वो जरीली नागिन जिसे बिल से बार निकाल कर मैं लपेटूंगा जुग जुग जी ओ मेरे भाया आ करो, नहीं पुरा नहीं पुरा पुरा सच्राव जाकर हर साल अपने भाया को राखे बानने के लिए दूआई की ना यह कैसी बाते कर रहे भाया, क्यों नहीं आऊँगी तो फिर आज की तरह पहले तु ही मेरा मुझ मिठा करवाना और आई हो जाएगी तो मैं थोड़ी ना तेरे मुझ मेने वाला डालूँगा जानती है आज रक्षा बंधं के मौके पर मैं तुझे क्या आते वाली दूँगा क्या देने वाली है बताओ तो आज मैं तेरे हाथ में अरून का हाथ दूगा एक भाई के लिए आज की दिन से बढ़कर और कौन सा दिन हो सकता है क्योंग रक्षा बंधन के मौके पर अपनी बहन को उसका प्यार ला कर देते मैं भी तुरी लाल जी के जाता हूँ और तेरी शादी का मूरद निकलवाता हूँ पैसा दादा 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 रुपया का गया यही तो राखा था मुझे नहीं वालू भीया लेकिन गया का दादा परबाद हो गया मैं रादा मुझे नहीं वालू मेरे जाने के बाद यहां पे कोई आया था लेकिन अब क्या होगा रादा यह सब क्या हो गया यह सब क्या हो गया ? मेरी जिंदगी की सारी जम्मा पुणजी लुट गई तेरी खुशिया जिनर में गिन-गिन के जोड़ रहा था कोई एक जटके में उठा ले गया लेकिं तु गवरा मत राथा तो गवरा मत तेरा यह भाई अपने आपको पेश़ डालेगा लेकिन तरी खुश्या लुटने नहीं देगा नहीं बैया नहीं ऐसा कोई कदम न उठाना जिससे तुमारी बेहन खुद को सारी जिंदगी माप न कर सके तूटती है शादी तो तूटने दो पर कसम है तुम्हें मेरी अगर खुद को निलाम करने की बाद भी सोची समझ में नियारा राना साब कि मैं क्या करूँ अगर मेरी बेहन की शादी तूट गी राना साब तो मुझे उसकी डोली की जगा उसकी अर्थी को कंदा हम तुम्हारे कंदे इतने कमजोर नहीं होने नेंगे जाये की लिए संभाल रखो शादी के लिए तीन लाक रुपय जब चाहो ले जाना राना साब इतना बड़ा अहसान अहसान नहीं नहीं अहसान किस बात का राना की दॉलत पर राना के हर आदमी का बराबर का हक होता है और फिर तुम तो राना के जिगर के टुकड़े हो मैं तो जिंदी की भर के लिए आप इसे बंदा हूं राना साब हाँ हाँ इन दिनो तुहारा एक ही काम होगा उसका नाम है पीसी माथुर क्या बात है राना साब ये नाम लेते ही आपकी आखों में जो भन से आगई हाँ जाए पीसी माथुर का चहरा हमारे सीने में यूं पैवस्त है जैसे कील ठोकदी हो चाती में किसी ने आज से पंदरा बरस पहले जब हम सब इंस्पेक्टर बनकर कलकत्ते आए पता वो चरस और हिरन से लदा हुआ रक्ष का है तुम किस के लिए काम करते हो मैं कुछ नहीं जानाथ सर तुझे क कुछ नहीं बाहुम कर दोदी नहीं मालूम के चरस और हिरन हमारी देश की फुरी कुदीमः की तरह रहे हैं कितने घर बरबाद हो जाते हैं, कितने अंद्य हो जाते हैं, पहजों, लूँले लंगडे हो जाते हैं, बोल ुख बोल तो किसके लिए काम कर रहा है, बोल यह नहीं जरता सर, बोल सब राज उगल मुझे, बोल सर, मैं जानता हू enam, के यह पीसे मात रुका आदमी है लेकिन ये राज नहीं उगल रहा जब तक ये राज नहीं उगलेगा मैं सर बेचान रहूंगा राने पुलीस की वर्दी और खून की गर्मी आदमी को बड़ा खुद्दार बाना देती है लेकिन हम उस सिपाही की तरह हैं जिसके हाथ में सिर्फ म्यान है तलवार नहीं और खाली म्यान से ये जंग न तुम लड़ सकते हो और नहीं मैं मैं समझने की कोशिश कर रहा हूँ कुछ और बताईए तुम्हारी पहुँच कहां तक है? मुझ तर और मेरी पहुँच कहां तक है? आईजी साहब तक लेकिन पीसी माथूर की पहुँच बहुत लंबी है सेवा आदर्श देश भक्ती की भावना को किसी परानी बंध किताब की तरह अपनी लाइबरेरी में संभाल के रख्षना और अपने बच्चों को पढ़ाना सिर्फ पढ़ाना सिखाना नहीं वरना उनके बच्चे दाने दाने को मोहताज हो जाएंगे दाने दाने की मोहताजी हमारे बच्चों गवारा होगी सर लेकिन ये कभी गवारा नहीं होगा कि वो एक बेहसूल खौफजदा बुजदिल पुली सफसर के अउलात कहला है सर सेवा आदश और देश भक्ती की भावना अगर किताबों में ही बन रही तो फिर हमारे देश के हस्ती भी दुनिया के काख़ी नक्षों में रह जाएगी कुर्सी छिंजाने का डर और मरने का खाफ ये हमें इस फर्ज से कभी नहीं रोक सकते कि हम पीसी मातु जैसे लोगों के रिफ्तार करें और सजा दिलवाएं इस फर्ज की अदाएगी में अगर हम शहीद भी हो जाएं तो हो जाएं सर हेलो कौन DCP साहब जी मातुर साहब किसी से फोन पर बात कर रहे हैं जी साहब DCP साहब का फोन है ओके साहब रमेशवर का फोन है तोनी का फोन है सर उनसे को पंदरा मिनट के बाद फोन करें आप पंदरा मिनट बात फोन करें पंदरा मिनट के बाद फोन करो यह सब रिसीवर सुठा के नीच रख दो हलो हलो मातुर साब मैं DCP लाल बोल रहा हूँ कहिए लाल साब क्या तकलीफ हुई आपको बड़ा गंभीर मामला है मातुर साब हमारा एक सब इंस्पेक्टर आपको गरिफतार करने की जित में है क्या खेह रहे हैं आप कौन है यह सब इंस्पेक्टर जो PC मातुर को गरिफतार करने की बात भी सुचे सब इंस्पेक्टर आने अभी अभी खड़कपूर से ट्रांसफर हो के आया है जी आई जी साब के पास क्या है आपके खिलाब और निकलवा में ठीक है देख लेंगे कादिर को पकड़ा है ना जी हाँ और उसे राज उगलवाने के लिए उसे तरह तरह की तकलीफ है दी जा रही है सगल अगर कोई नौकर मालिक को बचाते हुए मर जाये तो वो वफादार और शहीद कहलाता है जी हाँ ठीक है रहे हैं आप और शहीद स्वर्ग में जाता है तो कादिर को आज रात पुलीस कस्टडी से स्वर्ग पहुचा दो जी और उसकी मौत का इलजाम सब इंस्पेक्टर राने पर आना चाहिए सुबूत ऐसा छोड़ो के राने को फासी हो जाए क्योंकि अदालत तो सिर्फ सुबूत पर फैसला करती है इसी पीसी मातुर ने अपने रसूख अपने पैसे और पहुच की ताकत से अपने खिलाफ उस खुन के सब सबूत मिटवा दिये और वो इलजाम हम पर लगवा दिया लेकिन सुल्जाम में कुछ खामिया रह गई जिस वज़े से हमें सजाए मौत तो नहीं मिली पांस साल की गैद्बा मुशक्कत मिली यही है वो रिवाल्वर राने जिसकी छे गोलियों में से बराबर दो दो गोलियां तुमारी बीवी और तुमारे दो बच्चों के हिस्सों में आई बिना तडपे बिना चिखे चिलाए वो लोग मर गए ये रिवालवर अपने पास रखो बीवी बच्चों की लाशों से लिपट कर रोने का मौका तो तुम्हें नहीं मिला कम से कम इस रिवालवर को खलेजे से लगा कर उनकी याद में आसुभा है लेना और याद रखो इसी माथुर जिससे दुश्मनी करता है उसकी जड़ों को खोद कर हमेशा के लिए खत्म कर देता है इसी माधुर बजले की सुलकती हुई आग लेकर हम जेल से निकले इस भयानकाग में हमारी वर्दी और गानून की इफार्ज़त करने वाला सब इंस्पेक्टर राने जल कर राक हो गया पीसी माधुर और उस जैसे तवाम खानून से खेलने वाले लोगों खत्म करने की हमने कसम खाली पीसी माधुर भेज बदल बदल कर नाम और शहर बदलता रहा वो आगे आगे हम पीछे पीछे उसकी तलाश में सालहा साल गुजर गए हमारे माबाप बिशडगए घर बार उजडगए उसको ढूंते ढूंते हम इतनी दूर निकल गए कि कल का सब इंस्पेक्टर राने पीसी माधुर भीजिए माधुर दीके के सर का ताच हमारी जिन्दगी का नासूर आज पता चला है कि वो जिन्दा है और आज शाम उसकी माध उसे कलकते से खेंश कर बंबई ला रही होराइजन होटेल कमरा नंबर 903 में ठहरेगा पीसी माधुर हमें जिन्दा चाहिए जि उसने जिसने आप जैसे त्योता इंसान की जिन्दगी परपात की उस कमीने को यहां तक पहुचाने में अगर मैं मिट भी कया तो मुझे जरा सभी कम नहीं होगा प्राना साब आपको माधुर मिलेगा और जिन्दा मिलेगा प्रॉर के संसारी जैन्दा जैनी हमसान करनिया यहां स्लेगे यहां हम ईसन बहुत भूख लगी है जरू बैटी दे देंगे ओर्डर क्या हुवा डड़ी लाइट चली गई हम फैरो अंधेरा दूर करने के लिए मैं रोशनी लाता हूँ मेरी आखों के सामने तो हर वक्त अंधेरा ही देता है बैटी मैं ज़रा रिसेप्शन में देखता हूँ यह लाइट क्यों गए जी हलो रिसेप्शन यह लाइट क्यों गई है अभी हाजाएगी सर ओके क्यों है भाई आखों तुम यह क्या कर रहा हूँ यहां क्यों आया हो क्यों है बताएए ना क्यों तूम वहतन है युद्धकें हुअ ऑन पouting चर्ड़ों, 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 चर दारी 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 बोलिये ना बोलिये ना दारी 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 दा जिस माथूर की हमें जरूरत है, उसका फ्लाइट तीन घंटे लेट आ रहा है। ये इतला हमें टेलिफून से अभी-भी मिली। ओ गॉड। ये कैसा लड़त हो गया। आली पी-सी माथूर नाम की वज़े से राना के आदमियों ने एक बेगुना आदमी को मार दिया। और अगर आज उसकी जगहे खुद पी-सी माथूर होते तो वो भी मार दिये गये होते। और अगर मात्रूसाब को खूंच हो जाता तो हमारा सारा बिजनcüều पर्ड हो जाता। तुम लोग शायद हैं नहीं जानते कि मात्रूसाब हमारे कौन हैं? वो हमारे सब कुछ हैं. He's like a godfather to us याद रखो अगर बंबई में माथूर साहब का बाल भी बांका हुआ तो मैं तुम सब को खतम कर दूँगा लेकिन क्या करें डिके साहब राना के चारों तरफ उसके आदमें ने कीला बना रखा तो उसके ले की दिवारों को गिराना शुरू कर दो एक-एक को खत्म कर दो और राना को अकेला कर दो और हमारा सबसे पहला शिकार होना चाहिए क्योती अगर जिन्दा रहना चाहती हो तह मेरे साथ चलो और चाहिए और खखशु और जिन्दार लोगनें छीस वांज कहाई, हां। कर दो और लोग कर, खाय का त रहाजा हुआ है कर दो लो जो पना है अ बुल लोग कर फो टो में कि खूछ प्रूल खाहा हुआ है कर दो。 कर स्ञूल कर दिनाwn. कुछ गुंड़े मेरे पीशे पड़े में, कुछ गुंड़े मेरे पीशे पड़े में, गुंड़े? चल, अंदर जाकर चुपजा, जल्दी कहां चुपा उस चपन चुरी को? मुझे ने मालूम क्यों उसकी जिन्दे की बचाने के लिए? खुद मरना चाती हो खबरदार कमी ने जो तुने उसे हाथ लगाया कमीनी, मैं बहार आ रहे हूँ, दरुदा खोड़ा आ रहा तो राड़ा बिट्या क्या वार लग रही है? अरे हरिया, अरे ओ रामू, अरे ओ सोनू चलो पिस लॉनिया से बात में निपट लेंगे भावो हादा! अरादा! दुर दुर दोड़ा! एाज वाजू यब एक एस एए अखिर बाद क्या? कई और को घद साद को अबार को झाल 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 जैड, हर लड़की की तक्तिर में सुहागन बना नहीं रिखा होता और फिर भगवान की मर्जी के आगे इंसान क्या कर सकता है हाँ चलो, चलो जैड मा, जिसने हमारा सहारा चीन लिया मैं तो भगवान से दुआ मांगतू भगवान उसे भी बे सहारा बना दे नहीं बीटे, नहीं ऐसा नहीं बोलते नहीं जाने क्या मजबूरी होगी उस गरीब आदमी की जिसकी वज़े से उसने अपने हाथ एक बेगुणा के खून में रंगे हो मैं दुआ करती हूँ कि भगवान उसे ऐसी बुद्धी दे कि वो किसे का सहारा बने, किसे को बे सहारा न करे हुआ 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 जब तक तुम्हारे हाथों से पहला निवाला ना खालो, खाना हलक से नीचे कैसे उतरेगा? तुरूने क्यों लगी? सच बतरा था, यह खुशी की आसु है या गम के? मा और बाबुजी का प्यार, बड़े भाई का दुलार, जब तुम्हारी यांकों से बरसता है तो यांके खुद बखुद बैने लगती है देख रहा था, अगर तुम्हे इसी तरह से कमजोर बना देगी ना, तो मैं तुझे विदा कैसे करूँगा? हाँ? विदा तो कराया मेरी बहन, तेरी डोली शमचान ले गया था ना, मैं तरी लिए कुछ ने कर सका मैं तरी लिए कुछ ने कर सका आशो को पी जाओ जये, तुम एक बहादुर बेटे हो, आसुबाइस दिल तो हलका हो जाएगा लेकिन गम कब हो जलका नहीं होता बोश तो इस वक्त हलका होगा राना साहब, जिस वक्त मैं उस कादिल को खतम कर दूगा, जिसने मेरी बेहन को छीन कर मेरी दुनिया खतम कर दी राना साहब, राधा के कादिल का पता चल गया है, ये कद पीटर ने किया है पीटर तुम रुख जाओ बदले की आग वो प्यास है जो किसी दूसरे के पीने से नहीं भुझती और तूफान को किसी और सहारे की जुरूरत नहीं बढ़ती पीटर को मारना इतना असान नहीं ये सावंध खैर छोड़े ये सब बाते ये बताओ, रानी आई के नहीं आई? वो तो कब की आ गए या ओ, कब की आ गए तो गलासों की आवास क्यों नहीं आती? उसको बोलो, हो जाए सुरू हाई, माल कहीं दो नमबर का तो नहीं नो यार, टेस्टिंड वही साई माल सुठो आहे पेरू के जमने की काजू मोसं बेकी नारू मले खत्रना नो तक नो तक जहुन तक जहुन तक पिनले ज proud वो कि अ नदि की साहिम में ही आप मुझं हमारा आ रोबस नोबस की एंड़न आ आ झना झना झै झना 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 पूरिं पूरिं मसिंदेनी फोकत के दाम नहीं लेचे चड़ जाए जो बंके नशा तो उसरने का दाम नहीं लेचे कोई कहे गेतली कोई कहे पोटली धीकरा रहे धीकरा आजारूनी वाटली दुनिया भूला देगी तकला इला देगी तकला इला देगी इसार समाथ जडचाक, नुर्दक, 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 नुर्दक वर लेइनक, वर लेइनक! लोगों ने इतनी पीने जितने जारूने लोग पीजा ले छोरी बाता तो साची कह रही है कितने ही लुट गए, कितने ही मिट गए पढ़ गए मकाल में ताले दस मैनो दारू जिवोतले कमीनिये मैं तैनो फीना के तु मैनो फीनिये पीपी के मरता है, दीवाने करता है क्यों जिंदी के मरता है, दीवाने करता है क्यों जिंदी के ये से मसा नुट नुट नुटा, क्यों ता, क्यों ता पीपी की जमने की काच्छू में सम्दी की जारू जोनी अतना क्यों नुट नुटा, क्यों ता, क्यों ता, जों ता तो खोट मारे तो भी एका धूंडे चुले भी शेर्दन जाते कायर से कायर बुस दिल से बुस दिल पीगे दिली रदगे जाते तारू जो अंदर हो बंदा से कंदर हो चनिया की धौमा की आँख नोट नोटा क्योंटा क्योंटा क्योंग यान लेंडल की झाटों जम से तारू जैंने झाटों त Almost There लोटन गाटन लोटन से भीोटन पाटन लोटन से थाटन तारूण पिटार आज तेरी जिंदगी का आखरी दिने पिटार ये तो वक्ती बताएगा पच्चे कि अदाएग शें रपट CT बताएगर रभ सी फ़क्ती बताएगा कि हैं कि ओगैं रभ स्व रभ कि लाग.. कि फुमें ये पिए रपर है ये... तेरी बताएग्प को Northwestern फोड़्ाइ, प्राइए! फोड़ाइ! आपकी जिन्दकी और उस बेकुसूर की मौत के लिए जो बिना वजे मौत के लापेटे में आ गया मरते तो सिर्फ बेकुसूर हैं कुसूरवार तो हमारी तरह हैश करते हैं शरीफों की जबान में कलियुक जो ठेहरा पेचारा राना हर सांस मेरी सांस खत्म करने के लिए ले रहा है पर अफसोस उसे ये बचगाना आरजू साथ लेकर ही इस दुनिया से जाना पड़ेगा पता नहीं कितने पुलीस अफसरों ने मुझे गर्फतार करने की कोशिश की मगर कुछ तो भगवान को प्यारे हो गए और कुछ की वर्दियां उतर गई भीगे साथ राना के आदमी ने पीटर को बहुत मारा वो तो उसे मारी डालता लेकिन अचानक पुलीस आ गई कौन था वो वही साथ जय जय है मेरा नामा जी मगर आप मुझे नहीं जानती माथुर अंकल और मेरे पिता जी आपस में बहुत अच्छे दोस्ते पिता जी के गुजर जाने के बाद माथुर अंकल ने कभी भी मुझे पिता की कमी महसूस नहीं दी लेकिन बेटी उन्होंने तो तुम्हारा जिकर कभी नहीं किया यही तो खुबी थी उनमें एक हाथ से देते दुसरे हाथ को पता न चलता उनके मुझे पर इतने आहसान है कि अगर मैं अपनी चमडी का जूता बना कर भी उन्हें पैनाता तो भी कम होता मुझे जब पता चला कि मातुर अंकल ट्रांसफर होकर बंबई आ रहे हैं तो मैं बहुत खुश था लेकिन क्या मालूम था कि यह खुशी घम में बदल जाए सच कह रहे हो पिटी उनके गुजर जाने के पाद हम लोगों का इस दुनिया में कोई ने रहा कमपनी से घर मिला था कुछ दिनों में यह भी छोड़ना पड़े एक बेटे के होते हुए उसकी मा और बैहन कभी बेज सहारा यह घर नहीं हो सकती मेरा घर आपी का घरे माची और वैसे भी मेरा इस दुनिया में कोई नहीं है आपके आने से मुझे मा की ममता और बेहन का प्यार मिल जाएगा मगर बेटे देखें ना कहकर आप मेरा दिल मत दुखाईए आप दोनों को मेरे साथ चलना ही होगा अच्छा तो रिकू हम चलते हैं राना अपने आद्मियों के साथ हमें एरपोर्ट पर ढूंड रहा होगा और हम इस चार्टर हेलिकॉप्टर से थोड़ी देर में कलकत्ता पहुंच जाएंगे अल दी बेस्ट वल्कम मिस्टर माथूर चलो अपने आद्मियों को बड़े ही प्यार से आखरी बार गुटबाई करो करो को कर दें कर भी लो जो मुश माफिती हुआना जो गलो हुआती हुआ है है लग एस बखने लोगता 0 से लोगते लगते लोगते है लोगते हां ठालскटा वगती घ mó contrast कर दोगते लोगते लोगते लो roup यपली जूँ दो पर बाल वाह कर दो बाल तो बाली दो भालाँ बाल दो बालाँ भालाँ दो बालाँ मैंने प्रवारा पुरा किया आप तुम जा सकते हो जाए शर्वारा कि अव जाए अब याद करो मुझे माफ कर दो राना मुझे माफ कर दो हाथ चुड़ता हूँ पाउपड़ता हूँ मुझे माफ कर दो पाउपड़ हमारी बीवी के जिसका तुने कदल किया पाउपड़ हमारे दो मासूम बच्चों के जिनको तुने मार डाला भाग भाग कहां तक दालेगा क्या बक्ते हो हाँ साप राना ने माफ्र साब को अब तेरी मौत का दिन आही गया पाउपड़ हमेशा तुम्हारे इरद गिरदी रहे हैं और इस वक्त तुम्हारे सर पर खड़े हैं शोड़ दो इन्हें पराना की घर अगर दुश्मन भी आए तो उससे महमान का सलूक किया जाता है दीके अंदर चले आओ पराना एक बार मैं अपने छोटे भाई सोनू की मौत के गम को पी गया रीकू को उठवाया फिर भी मैंने परदाश किया लेकिन आज पीसी माथूर को मार कर तुमने मेरे हाथ काटने की कोशिश की है अब मैं तुम्हारी गर्दन काट कर रहूँगा बातों की तलवार से गर्दन नहीं करती डीके अच्छा है कि तुम जान लो राना से लाना तुम्हारे बस की बात नहीं राना मैं हर साल दुर्गा मा को बकरे की बली चड़ाता हूँ आज मैं दुर्गा मा की सौगंद खाकर कहता हूँ कि इस बार बली तुम्हारे सरकी होगी ये तुम अपनी खुशकस्मती समझो के राना की चौकट में खड़े हो डीके अगर तुमने यही आवाज इस चार दीवारी के बाहर कहीं निकाली होती तो तुम्हारे जबड़े हमारे हाथों में होते याद रखना राना अब तुम्हारी मुलाकात डीके से नहीं अपनी मौत से होगी अरे डीके राना की मौत इतनी चोटी नहीं जो तुम्हारी मुठी में हो और सुनलो कान खोल कर हर पूजा के शुरुवाद गंपती की पूजा से होती है और इस बरनस हम तुम्हारे महले में ही आकर गंपती की पूजा करेंगे और तुमने अगर हकीकत में अपनी मां का दूद पिया है तो राना के कुद्मो को रोक कर देखना गन्पति पापा या! जयकumeे, टीच्ट, गाप डेखूट दक डेखूऊ स्कारी, गापा याह, पापा याह, पात्रह जासा'd गन्वति पाबाबा मोरिया, मोरियारे मोरिया मुपाबिला, मुपाबिला, तेरे भक्त जनों का मुपाबिला को किसी में कितनी भक्ती है, किसी में कितनी शकती है, हाँ कौन ये बाबी मारेगा, कौन खेन में हारेगा मुपाबिला, मुपाबिला, बड़ी मुश्किल से ये मुपाबिला मुपा मिला, मुपा मिला, बड़ी मुश्किल से ये मुपा मिला ये मुपा नहीं छोड़ेंगे, आज पटा के फोड़ेंगे, हाँ जानके हमने मुपा दिया, अपना मादा पुरा किया मुपा मिला, मुपा मिला, तेरे भक्त जनों का मुपा मिला मुपा मिला, मुपा मिला, बड़ी मुश्किल से ये मुपा मिला वगर तुंड महताय है तुझ में पोटी सूर्य की जोची पहले पूजा कर लेकर हम पूजा काम करेंगे लेकर तेरा नाम प्रभु हम काम तमाम करेंगे पूजा में कोई पैर नहीं हर चेना तो पैर नहीं कौन ये बाजी मारेगा कौन खेन में हारेगा हारेगा मुका मिला, मुका मिला, तेरे वक्त ज़नों का मुका मिला मुका मिला, मुका मिला, बड़ी मुश्किल से मुका मिला मुका मिला, मुका मिला, बड़ी मुका मिला भक्तों के रखवाए तेरा हाथ हो जितके तर बे कोई उसे क्या मारे पर जान दूज गर जो अग्यान मौत के मुह में जाए पर कैसे उसे बचाए भगवन कब तक उसे बचाए किसमे कितनी फगवी है, किसमे कितनी शक्ती है कौन ये माजी मारेगा, कौन खेल में हारेगा मुका मिला, मुका मिला बड़ी मुश्किल से ये मुका मिला किसमे कितनी जाए कितनी जाए कितनी कितनी जाए किस्टूराणागे के नाम को सुनकर सचज़ा करे जमाना दुश्मन के घर्या पहुंचाओ गड़पती का थीमाना दोस्त से हो या तुश्मन से हम वादा कभी न भूले वो हथियार बना ही नहीं जो बदन हमारा छूले जर्र की हिम्मत तो देखो पर्वत से तक्राए अपनी हस्दी भूले खद्रा दर्या से होड लगाए तुझ पर जिने भरोसा नहीं किसी से डरते मरे कम तक भरते तेरे तेरा ही दम भरते कितना दम किसी जानी में कौन है इतने पानी में हम ये भाजी मारेंगे हालने वाले हालेंगे हालेंगे पामिला मुका बिला तेरे बत जलों का मुका मिला मुका मिला बड़ी मुशिल से ये बॉका मिला जै-गनेशी जैगनेश देवा सेवा करे सपावे मेवा एक दंत बन बंत विनायक सब्तुक हरण सकल शोखदायक तुमरी किरपा जिस पर होई तुसका शत रहे रातोई तुहां को प्राणों से प्यारा तरप्रणा सिकार हमारा तरप्रणा सिकार हमारा डॉक्टर साब, बस इसे गनपती का चमतकारी समझिए किराना साब बच गए जये गनपती पापा लगता है अब इसके हाथ बंदूक उठाने के काबिल नहीं हाँ बड़े भाई अब इस कुत्ते की नजरों में वो निशाना नहीं रहा मैं इससे ऐसा लपेटूंगा कि ये जिन्दगी भर याद रखेगा राना साब जोती तुम यहां आए अरे तू तो रो रही है बगली शायद इसलिए के राना घायल हो गया तुझे तो खुशी होना चाहिए के राना मरा नहीं जिन्दा है हमें याद है तेरे कज़े का भूज हमारे कंदे पर है देख हमारे कंदे अभी मजबूत हैं और आशो तो इंसान को कमजोब बना देते हैं तू तो एक दिलेर लड़की है और तुझे तो वैसी भी अपने आखें साफ रखनी चाहिए ताकि जब तेरे पिता का काजिल तेरी नजरों के सामने होगा तो तू उसे पहचान सके मेरे पास उसके एक अख़बारी तस्वीर है जिसे मैं हमेशे अपने साथ रखते हूं और ऐसा कौन सा गुनेगार है रणा साथ जिसा कभी ना कभी आपके रास्ते से गुजरना हुआ हो और उसकी सूरत आपके आखों में ना उत्री हो तुम जज रामेशर द्याल की लड़की हो मगर आपको मेरे पिताजी का नाम बे खौफ इमानदार जज का नाम अपनी आदाश्त में और खतरनाक मुझरुमों के नाम राना एक लाल डाइरी में लिख लिया करते हैं फिर तो आप उस कातल को भी पेचानते होंगे ये बात हम पर छोड़ो और भगवान पर भरोसा रखो भगवान जिन्दगी देता है लेकिन कुछ लोगों की मौत राना के हाथ की लकीरों में लिखे होती है ये तस्वीर बहुत कीमती है लेकिन इसे फार डालना और जलाकर इसकी राक से अपना पिता की तस्वीर को तिक लगा देना ताके तुम्हारा दिल हलका हो जाए इस यकीन के साथ के जब हम बाहर आएंगे तो उस कादल को ढून निकालेंगे और तुम्हारी आंकों के सामने तुम देखोगी उसका क्या हशर होगा मुल्क के है शहर में तलाश किया पड़िकी का कोई पता नहीं चला राना साथ मिलेगा कैसे राना साथ वो आपकी डर से मुल्क छोड़कर भाग्या होगा मुल्क तो अपनी मर्ज से छोड़ सकता है लेकिन दुनिया सिर्फ राना की मर्ज से छोड़ सकेगा सारी काइनात में से तलाश करो और हमें बताओ के कहां चुबाओ अपनी माउथ के इंतजार कर रहा है मिस रड़नी मैं आपके पितागे खोन की तैकिकात के लिए आया हूँ मैं जानता हूँ कि आप देख नहीं सकती लेकिन आप मुझे को ऐसा सुबूत बता सकती है जिसके आधार पर वो खोनी पकड़ा जा सके अगर एक बार उस खोनी की कलाई मेरे हाथों में आ जाये तो मैं उससे पहचान सकती हूँ उसने मुझे अपने मस्बूत हाथों से पकड़कर बातरूम में धकेल दिया था मैं देख तो नहीं सकती पर चूकर एहसास तो कर सकती हूँ क्या त्यारा कौन है थेंगे मिस रड़नी तुम को ऐसे पेशावर कातिल को जानते हो जिसके हाथों की पकड़ बहुत मजबूत हो नए मैं ऐसे किसी आद्बी को नहीं जानता है तुम खुद गुनाओं को पकड़े बैठे हो तुमसे गुनेगारों को पकड़वाने की उमीद नहीं की जा सकती मैं कुछ समझा नहीं आप किस गुना की बात कर रहा है गुना छुपाने से गुनेगार नहीं छुप सकता जै देखो मैं यह नहीं चाहता कि पड़े लिखे डिगरी होल्डर के लिए मुझे अपना रिवॉल्वर निकालना पड़े मेरा का मान लो राना का साथ छोड़ दो अगर इन लोगों को छद दे कर तुमने एक नेकी का काम किया तो इन ही लोगों से पूछ लो क्या उस रोटे को खाएंगे जिसमें गुनाओं की छीटियां रहेंग रही हो पिटी क्या ये सच है कि तुम उस गुनेगार के लिए काम कर रहे हो नहीं पिटी नहीं कीचर में बैठ कर कीचर मत उच्छालो हमें पाप की रोटी नहीं चाहिए गुनाओ के पैसों को नहीं चुना है हाँ भीया तुम्हें पाप का रास्ता छोड़ना होगा पाप के रास्ते पर बरबाद ही हो जाती है भीया अब अब पिताजी के बाद तुम्ही तो हमारे सब कुछ हो कहीं ऐसा नहों, ये गुनाहों का रास्ता, एक माँ से उसका बेटा और एक बहन से उसका भाई जिन ले नहीं भाया नहीं, तुम्हें रास्ता चोड़ना होगा, चोड़ना होगा भाया राना साहब, मैं अपने बाप का प्राश्चित करना चाहता हूँ, इसलिए मैं पीसी माथुर की विद्वा और उसकी इकलोती बेटी को अपनी माँ और बेहन बनाकर अपने घर ले आया हूँ, वो, वो दोनों, वो दोनों मेरे इस काम को गलस समझती हैं, इसलिए वो नहीं ज राना साहब, क्या मैं ये काम छोड़ नहीं सकता ये सचा जये, जो एक बार पाप के रास्टे पे चल पड़ा, वो उसी रास्टे पे किसा चला जाता है, और अपने गर वापस नहीं लौट पाता, लेकिन तुमने अभी गुना के रास्टे पर इतना सफर नहीं किया के लौ हॉसले से हर काम ममकिन है, हॉसले से इंसान अपनी तख़्दीर जैसी चाहे वैसी बना सकता है, और राना की जिंदगी में कुछ ऐसे हिसाब होते हैं, जिने राना अपनी आदास्त की किदाब में लिखकर उसे हमेशा के लिए बंद कर देते हैं ये हमारा वचन रहा के गुना के समुन्दर की कोई भी मचली तुम्हारे जीवन की पुईत्र नदी में कभी नहीं आएगी जाओ जाए इन अधेरों से निकल कर बहार एक नया उजाला तुम्हारी राहा देख रहा होगा भूल जाना के कभी इस राना का साया तुम पर पड़ा और तुम गुना के रास्ते पर चल पड़े आज आज अगर मेरे पिताजी जिन्दा होते तो मैं अपनी नहीं जिन्देखी की शिरुवात उनके चरण छुके करता आज आपके चरण छुलू बेटे अगर तुमने हमें पिता की पद्वी दी है तो याद रहे हमारी मृत्यू जहां कहीं भी हो हमारी सिता को अगनी तुमी दिखाना जये जहां रहो आबाद रहो अपने मकसद को हमेशा अपनी नजर के सामने रखना कभी कोई मुश्किल आए तो अपने इस राना को आवास देना इस राना को आवास देना तुम तुम हमेशा हमारे दिल में रहोगी तुम हमेशा गिल में नजर को आवास देना क्यावास देना झाल झाल कि प्रख कर दोटना, कि प्रूंद टुर्दू कर दोटो ऑग जाओं ten जुट है, पुट है, झाल शर टोट है, जाओं पर एम खेंसे ऑना, कि तो खुट है, तो टारा कि वहां जो टूएं है, तो एमें आफे जोड़ार पे प्रूंद है! ang-a-ang-b Radio ang-a-ang-blowing ang-a-ang-a-ang-a ang-a-ang-ng ang-a-ang-a-ang Main ang-a-ang ang-a-ang-ang कि आया कंदोड़। देख बैना, यह है तेरे भाई का छोटा सा घर छोटे से घर को क्या देखना भाईया, मैंने तो भाईया का बड़ा सा दिल देख लिया जिसने राद दिन एक करके, मेरी आखों के रोशनी दिलवा कर, उझे नहीं जिंदगी थी बस अब जब तक मैं जिंदा रहूँगी, सिर्फ तुम्हें और तुम्हारे प्यार को देखती रहूँगी हे, ससरा नहीं जाएगी क्या, अब तो बस जल्द से जल्द मुझे अपनी बहना की शादी की तयारी करनी है तुझे इन हाथों से डोली में बिठा कर बिदा करूँगा, तब जाकर मेरा सपना पूरा होगा, क्यों मा? हाँ बैटी, लेकिन पहले मेरे मननत तो पूरी कर लो, मननत? हाँ, मैंने दुर्गामा से मननत मांगी थी, अगर रजनी की आखों की रोशनी वापस आ जाये, तो मैं नंगेपाउ मंदिर जाकर दुर्गामा की मूर्ती को दूद से नह लाओंगे मा? मैं मंदिर जाने की तयारी करती हूँ, तुम दोनों भाई बहन, बातें करो मैं पहली बार तुमारे हाथों से गरमा गरम चाय पीना चाहता हूँ, मैं हाथ मुद दोता हूँ, तु चाय बना, अभी लाई भाईया तुम, आ मैं, अगर हिले या आवाज निकाली, मैं तुम्हारी खोपड़ी लपेट दूगा, तुम्हारी भलाई इसी में है कि चुप चाप हमारे साथ यहां से चलो अगर तुमने अपनी हलक से आवाज निकाली, तो मैं तुम्हारे भाईया की आवाज हमेशा के लिए खामोश कर दूगा हाँ, हाँ, मैं इसे लपेटता हूँ, क्या बुलबुल है हराम जाने पर दो इसे हाँ! बया! रे फषूम बे बया 맞त! ब 한데 फ्रे बीछ.. बया हाँ! बया हाँ चुप अधाँ! बया हाँ! बया हाँ! तू झालने हैं का घजा रख। तो मुझे मारना चाहता है ना लेकिन तेरी एक ख्वाइस कभी पूरी नहीं होगी समझा आज तेरी जिन्दगी का आखर दिन है जिस तरह राणा ने सोनू की लाश को पेटी में दाल कर पहिया था आज उसी तरह तेरी लाश भी राणा को उसी पेटी में भेचूंगा समझा मुझे लाओ एक वाओ तेरी लाओ जी यह द Васरांale अाइस प्रफ्टी जिस तरहाँ उसी प्रफ्ट प्रफ्टी लड़ कर दोड़ाख! वाओ प Prize वाओ झाओ!! है भप्स जट ह्स! वाँ वाँ भाक भूमधा जए घड़ भाक प्लाओ है, अश्श्चर... Aaaağ instagram.. Aaaaaaargghh!!! Aaaaargghhh!! Ahhhh!!!! Ayy.. जो चलो मा रजनी सब कुछ तबह हो गया पिटे मैंने मंदिर से आते ही देखा कि रजनी बेहुश पड़ी अभी अभी होश में आती ही मेरा शक याकिन में बदल गया रजिनी जहर मांग रही है ये बेटे उसे बंदा चाहिए मरने किल गी दे लेकिन हुआ क्या माँ? एक हिज़त ये तो औरत की दोलत होती है बेटे वो भी वो कमीने लोट कर चले गए मेरी बेटे तो पहले से बेशारा थी अब तो दवाभी होगी थी ऐसा नहीं हो सकता मैं उस हरामजादे को जिन्दा नहीं छोड़ूगा माँ क्या बात है जोग आईए इंस्पेक्टर सहाब आईए और अपनी आखों को जरा अच्छी तरह से खोल कर देखिये ये दुनिया उसी के कदमों में जुकती है जो इस दुनिया को अपने चूते के नीचे रौन देता है सीधी और तच्छी रापर चलने वाले का अंचाम देखिये क्या बात है जै मुझे साफ साफ को हो साफ बात ये है कि उस कमीने ने इसकी इज़द लूट ले क्या मैं उससे ऐसी सजा दिलवा होंगा कि वो भी जिन्दकी भर याद रखेगा उससे सजा दिलवा के मेरी बेटी की इज़द आपर वापस आ जाएगी नहीं इंस्पेक्टर साब नहीं जो बात घर की है उससे घर में रहने दिजिए नहीं चाहिए मुझे थाना पुलिस का चेरी हाँ कल तक यह अंधी थी और आज जब इसने अपने आखोस इस दुनिया को देखा तो इस बेरहम दुनिया ने इस बेचारी को सबकुछ लुट लिया जब तक तुम्हारा कानून इसे इंसाफ दिलाएगा तब तक तब तक ये बेरहन दुनिया इस बिचारी को ताने मार मार कर मरने पर मजबूर करतेगी कहीं किसी किताब में तुम्हारे खानून में ये लिखा है कि जिस लड़की की इज़त लुट जाए तो कौन धमेगा उसका हाथ कौन डालेगा इसे गले मंगल सूत्र हाँ जवाब दीजे इसके साथ शादी कौन करेगा इसके साथ शादी मैं करूंगे इसके साथ शादी मैं भरूंगे इसकी मांग में सिंदूर इंपेक्टर साब हाज़े टेलीफोन उठाकर खामोश रहना मर्दों का काम नहीं लीके और फिर हम रिक्कू की कर्टूतों से जान चुके हैं कि तुम इसी शहर में हो और यह नहीं जान पाए रहना कि बहुत उचलने वाले शेरों को मैं कैसे उड़ा देता हूं बाजार के किसी साक्षाप दरजी को बुला कर अपने कफन का माप दे दो डीके और अपने पाल तू कुटों से कह दो के साथ सात्रिक्कू की अर्थी भी तयार रखें 24 घंटे के अंदर अंदर हम तुम दोनों की अर्थी देख कर ही अपने मूँ में पानी डालेंगे राना साथ हमें सब मालूम है जै इसलिए हम डीके और रिक्कू को 24 घंटे में खत्ब करने का फैसला कर चुके हैं राना साथ कल रजनी की शादी है हम ये भी जानते हैं जै इंस्पेक्टर खन्ना इन सब बातों के बावजूद रजनी से शादी कर रहा है एक नेक इनसान होगा शादी की रस्प तुम अदा करना कन्यादान हम करेंगे जाओ शादी की तयारी करो कल जोली तो शहर में एक उठेगी लेकिन लाशों को कंधा देने वाले कम पड़ जाएंगे और ये शादी राणा की बरवादी का ऐलान है रिकू को खबर कर दो इस शादी में एक वारदात होनी चाहिए और वो वारदात इतनी खतरनाक होनी चाहिए के राणा अपनी इकलोती तमन्ना को साथ लेकर उपर चला जाए अखंड सावपा क्योती रहो बैठी मा दुरका तुम दोनों के जोड़ी सलामत रखे मा मुमारक हो सर अब कलाई तेरे हातों में है आज तो जानी गयोगी कि मैं कौन हूँ मैं तो उसी दिन जान गए थी भाया जिस दिन मैंने तुम्हारे कलाई पर राकी बांदी थी लकाब पेहने से शैतान छुपता है भाया इंसान ने और तुम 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 तु इंसान के रूप में देवता हो देवता हो भागवान तुझे बहुत खुशिया दे जिंदेगी पर पाप करता आया इसलिए यह भी नहीं मालूं कि बेहन को विदा करते हो क्या कहना चाहिए हाँ लेकिन इतना जरूर कह सकता हूँ कि जिंदेगी में अगर किसी ने मेरे लिए दुआ की हो तो वो भी तुझे लग जाए राना मारा गया आज की ताजा खबर आज की ताजा खबर राना मारा गया राना की मौत के साथ हमारी जंग खत्म हो गई रीकू हाँ बड़े भाई एक तरफ जहां हमारी दुश्मनी के गीथार गलियों में गाय जाएंगे वहीं दूसरी तरफ हम राना की अर्थी पर फूल चड़ाने जरूर जाएंगे बहादोर जी राना की श्रधान्जली की तयारी करो बहादोर जाएंगे बहादोर जाएंगे वरीबा का पालन्धार चला गया था हुँँँच्छ्ट वरीबा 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 अप्सक्ट भी घर से कि यंच लूगया है nó प्ला वज खूहनों कया छोगया है अ अ लगा म страшना निडियोब मिजड़ पिर फिर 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 कि अ जिस विर फिर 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 फिर无ना है अप जब पना है पूर्ण के पूर्ण के पूल है राना मुझे अफसोस है राना चौबीस घंटे के अंदर मुझे मारने की प्यास लिए ही तुम इस दुनिया से चले गए अफसोस करने की जुरूद नहीं जीके राना ना प्यासे पैदा हुए थे और ना ही प्यासे मरेंगे ठीके यह हमारा पुतला है जिसके आगे तुम अपना रोना रो रहे थे और यह वो चाल थी जो तुम्हें और तुम्हारे चूजों को डर्वे से बाहर मिकाल लाई तुम्हारा पुतला तो यहां फुकने आ चुका है राना लेकिन याद रखना तुम्हारा मुर्दा भी यहीं जलेगा डीके राना को खत्म करने के लिए अभी तक इस दुन्या में कोई इनसान पैदा नहीं हुआ खासम खा चुके हैं तुम्हें 24 गंटे में खत्म करने की सोग करके रहेंगे और उसका मकाम भी यही शम्शान भूमे मकरर किया है और यह भी फैसला किया है कि इस दुन्या के तुम पहले और आखरी बनसीब कमीने होगे जिसकी ना तो अर्थी उठेगी और ना किसी कंदे का सहारा सीधी चिता जलेगी चिता तो बाद में जलेगी राना पहले यह देखना है कि यह सफेद चादर किस पर कफन बन कर लिपटती है कि बाद कि यहाः तो यह सबस्किता कि अकि बाद लिव भी बनसीचा वाद ़ स्टों जल्र पह तो 11ँ हाई लिव हाई कि भ बynnऄ़रope व्या कर सकते सरो अजाडने के लिए और अजाने एंड़े, और लार अजाने झाले के लिए। हुआ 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 ऑई हुआ हुआ Ζक्प हरुआ ते प्राद हुग़ गौरन करते हैं आकोप। ट्राद हुआ धारू kick-हां खरथजी équया भीकिन ऊगाउ व्रण कि खुआए एुआए ऩाँ जूए झाल सबस्टोर सबस्कार कर से टुआए वाँ की लगोस्कार कर सकार भाया जिए एente कर वंदोंume जब टे ओडोड़घ खूर नदुरू एला का अजब्सक्क कटले और लॉड़ थरूरु कर यह कोरे आंदग, भूड़ा एला को辟़् लॉड़ा साफ है टह, लॉड़ा प्यॉड़ाख ऱम खजयोします झाल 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 hon n can the yeah वाल हुआ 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 हुआए हुआ पस्था fitted दो टुर छुब एकाइड़ा लगियो पेलाजा के जडिवा लगंगे फ्टाइड लुडा लो गार होगें भार्व टुर रार दिवां एार जर घार बार बार जार दे एार दूए टुरू। हुआ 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 हु जिन्दगी एक नाटक ही तो है लेकिन जिन्दगी और नाटक में फर्क है नाटक को जहाँ चाहो जब चाहो बदल दो लेकिन जिन्दगी की नाटक की दोर तो उपर वाले के हाथ में है उसे हमाई जिन्दगी का नाटक पसंद नहीं आया और उसने आम पर परदा गिरा दिया रहारसब जोती उस चिता में जो जो जल रहा है वे तुमारे पिता का काशिल था हमने तुम्हारा कर्द उतार कर अपना फर्स अदा कर दिया रहारसब आज तक आपने एबात मुस्ते छोपा रखी हम ये कैसे चाहते के तुम्हारे हाथ खून से रंगे जाए जये, जये, हमारा इस दुनिया से रिष्टा खत्म हुआ लेकिन जये, हमारी बची हुई दौलत से एक ऐसा घर बनाना जहां भूके को रोटी, बे सहारा को सहारा अनपढ़ को विद्या और जाहिल को ग्यान मिले ताके नेकी और बदी की जंग में नेकी मरते दम तक जीतती रहे मरते दम तक जीतती रहे इसी घर में दो चार गज जमीन इसलिए भी उठा रखना कि कभी कोई वफादार इंस्पेक्टर अपनी इमानदारी के विज़न से जेल काट कर आए तो उसे रोजी रोटी के इलावा मन की शांती भी मिल सके ताके कोई इमानदार पुलीस वाला इंस्पेक्टर राने से राना सहाब न बन जाए राना सहाब, राना सहाब खोच रहो अबाद हो, खोश रहो, आबाद रहो खुष्राओ, आवाद्राओ ाद्राओ